जय हिंद एवरीवन। जितने साथियों का हाइट कम रहता है उन लोगों के लिए जल्दी कोई भर्ती नहीं निकाली जाती है। वो लोग काफी ज्यादा परेशान रहते हैं, सोचते हैं यार काश हमारे लिए भी कोई भर्ती निकाली जाती। तो अभी झारखंड पुलिस की एक ऐसी भर्ती निकाली गई है जिसमें लड़कों का हाइट 160 सेंटीमीटर मांगा गया है। जितना हाइट टीए आर्मी में लगता है ना, सेम उतना ही हाइट झारखंड पुलिस में मांगा गया है। और लड़कियों का हाइट 148 सेंटीमीटर मांगा गया है। और इसमें सबसे पहले दौड़ कराया जाएगा, लड़कों का दौड़ दस किलोमीटर का कराया जाएगा और लड़कियों का दौड़ पांच किलोमीटर कराया जाएगा, ठीक है ना। दौड़ में कितना टाइमिंग मिलेगा अभी मैं आप लोगों को आगे बता रहा हूं। जब दौड़ हो जाएगा ना तो ऐसा नहीं है कि दौड़ के बाद पेपर कराया जाएगा, दौड़ के बाद कुछ लोग दौड़ में छड़ जाएंगे, उसके बाद से मेडिकल होगा तो कुछ लोग मेडिकल में भी छड़ जाएंगे। जो लोग मेडिकल में फिट होंगे ना उसके बाद से इसका पेपर कराया जाएगा। और आप पूरे भारत में किसी भी राज्य से हो, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, अगर आप सिंपल दस पास हो तो आप सभी लोग इसमें फॉर्म भर सकते हो। उसके लिए मैं आप लोगों को पूरा का पूरा बात समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। यूट्यूब पर झारखंड पुलिस के बारे में काफी सारे लोग वीडियो बना चुके हैं, लेकिन ये वीडियो सबसे अलग होने वाला है। ये पूरा वीडियो देखने के बाद आपके मन में थोड़ा सा भी डाउट नहीं होगा। इसका ऑनलाइन कितने तारीख से कितने तारीख के बीच में कराया जाएगा और इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, मतलब पेपर में क्या क्या पूछे जाएंगे, निगेटिव मार्किंग कितने का रहेगा, मैं आप लोगों को पूरा का पूरा बात बता दूंगा, ठीक है ना। देखो, ऐसा नहीं है कि झारखंड पुलिस की भर्ती निकाली गई है तो सिर्फ झारखंड के लोग ही इसमें फॉर्म भरेंगे, ऐसा कोई बात नहीं है। आप मतलब अदर स्टेट से हो, दूसरे राज्य से हो, तो अभी भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। और इसका एप्लीकेशन फीस भी ज्यादा रुपया नहीं है, सिर्फ सौ रुपया एप्लीकेशन फीस है। और S C S T category वालों का तो सिर्फ पचास रुपया एप्लीकेशन फीस है। तो चलते हैं पहले इसके नोटिफिकेशन को देखकर पूरा बात को समझ लेते हैं। ये रहा झारखंड पुलिस की नई भर्ती का पूरा का पूरा नोटिफिकेशन। ये नोटिफिकेशन काफी लंबा चौड़ा है, इसमें बहुत सारी बातें लिखी गई है, लेकिन जो मेन मेन पॉइंट लिखा गया है वो पूरा का पूरा पॉइंट मैं अलग से लिखकर आप लोगों को सारी चीजों को समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। अगर इस नोटिफिकेशन से आप लोग सारी चीजों को समझोगे ना तो आप लोग कंफ्यूजन में पड़ जाओगे, क्योंकि काफी सारा पेज इसमें दिया गया है। यहाँ से आप लोग झारखंड पुलिस की नई भर्ती के बारे में सारी चीजों को आसानी से समझ जाओगे, क्योंकि सब कुछ मैं क्रम से लिखा हूँ। सबसे पहला नंबर पर योग्यता के बारे में बताया जा रहा है, मतलब झारखंड पुलिस में फॉर्म भरने के लिए कितना पास होना चाहिए। तो इसमें सिंपल दस पास होना चाहिए, दस में कितना भी परसेंट रहेगा काम चल जाएगा, बस दस पास होना चाहिए, ठीक है ना। अब बात कर लेते हैं अप्लाई डेट का। इसमें ऑनलाइन कितने तारीख से चालू होगा, तो पंद्रह जनवरी 2024 से इसका ऑनलाइन चालू हो जाएगा और लास्ट डेट चौदह फरवरी 2024 रहने वाला है, ठीक है ना। तो आप लोग याद रखना, अगले महीना में पंद्रह तारीख से झारखंड पुलिस का ऑनलाइन चालू हो जाएगा और लास्ट डेट चौदह फरवरी 2024 रहने वाला है, ठीक है ना। अब बात कर लेते हैं ये जो एडिट लिखा गया है ना, जैसे अगर आप इसमें ऑनलाइन करा दे रहे हो और आपके नाम में कुछ मिस्टेक हो जा रहा है, मान लो मेरा नाम नीलेश है, या मतलब आपके नाम में भी कुछ भी मिस्टेक हो जा रहा है और बाद में जब प्रिंट आउट ले रहे हो तो उसमें आप देख रहे हो कि हमारा नाम तो गलती हो गया है, तो फिर आप उसमें करेक्शन भी कर सकते हो, एडिट भी करवा सकते हो। इसका भी एक डेट दिया गया है, ठीक है ना, बीस तारीख दूसरा महीना सन दो से 22 तारीख दूसरा महीना सन 2024 के बीच में मतलब आप एडिट करवा सकते हो अगर ऑनलाइन कराते टाइम कुछ दिक्कत हो गया हो गया हो तो, ठीक है ना। अब बात कर लेते हैं उम्र सीमा का। तो इसमें फार्म भरने के लिए कितना एज होना चाहिए, कितना उम्र होना चाहिए, तो कम से कम 18 साल उम्र होना चाहिए और अधिक से अधिक 25 साल होना चाहिए, ठीक है ना। और S C S T category वालों का कम से कम 18 साल उम्र होना चाहिए और अधिक से अधिक 30 साल होना चाहिए। और फीमेल कैटेगरी का मिनिमम एज 18 साल होना चाहिए और मैक्सिमम एज 28 साल होना चाहिए, ठीक है ना। और फीमेल में ही S C S T category वालों का मतलब कम से कम अठारह साल उम्र होना चाहिए और अधिक से अधिक तीस साल होना चाहिए। तो ये एज आप लोग देख लेना। अब बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस का। तो एप्लीकेशन फ़ीस भी ज़्यादा नहीं लग रहा है, इसमें ऑनलाइन कराने के लिए सिर्फ सौ रुपया एप्लीकेशन फ़ीस लगेगा। और जो लोग S C S T category से आते रहेंगे ना, उन लोगों का सिर्फ पचास रुपया एप्लीकेशन फ़ीस लगेगा। अगर आप दूसरे राज्य से हो, जनरल से फार्म भर रहे हो, तो फिर आपका सौ रुपया एप्लीकेशन फ़ीस लगेगा, ठीक है ना। अब सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात कर लेते हैं, मतलब इसमें सबसे पहले क्या कराया जाएगा, तो मैं आप लोगों को पहले ही बता दिया हूँ। मतलब झारखंड पुलिस में सबसे पहले फिजिकल कराया जाएगा, दौड़ कराया जाएगा, ठीक है ना। दौड़ से पहले हाइट वाइट नापा जाएगा, कितना हाइट नापा जाएगा वो भी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है ना। तो सबसे पहले दौड़ कराया जाएगा, कितना दौड़ कराया जाएगा ये भी मैं आप लोग को अभी बता रहा हूँ। दौड़ होने के बाद से मेडिकल होगा। अब देखो दौड़ होने के बाद ऐसा नहीं है तुरंत पेपर होगा, कुछ लोग तो दौड़ में ही बाहर हो जाएंगे और कुछ लोग मेडिकल में बाहर हो जाएंगे। जो लोग मेडिकल फिट होंगे उसके बाद से पेपर होगा, ठीक है ना। और पेपर किस टाइप का होगा वो भी मैं आप लोग को समझाऊंगा, ठीक है ना। तो मतलब इसका सिलेक्शन प्रोसेस तो दौड़ने वाले भाइयों के लिए अच्छा ही है, पहले दौड़ होगा फिर मेडिकल होगा, उसके बाद से पेपर होगा। अब हाइट कितना नापा जाएगा ये भी आप लोग देख लो। इसमें लड़कों का हाइट, आप पूरे भारत में किसी भी राज्य से आते हो, अगर आप दूसरे राज्य से इसमें फार्म भरते हो ना, तो मतलब आ, किसी भी कैटेगरी से आते हो, लड़कों का हाइट 160 सेंटीमीटर होना चाहिए, जितना टीए आर्मी में लगता है, ठीक है ना। और जो लोग S C S T category से आते रहेंगे, ये तो झारखंड वालों के लिए है, मतलब झारखंड वाले ही ना S C S T category से गिन, गिनती होंगे, बाकी तो जनरल से होंगे, तो उन लोगों का हाइट 160 सेंटीमीटर होना चाहिए। और S C S T category वालों का 155 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। तो ये समझ लेना कि ये झारखंड वालों के लिए है, ठीक है ना। बाकी जो दूसरे राज्य से रहेंगे उनका हाइट तो 160 ही सेंटीमीटर होना चाहिए। और जो लोग लड़कियां हैं, मतलब फीमेल कैटेगरी के लिए हाइट 148 सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है ना। चाहे किसी भी कैटेगरी से आते हो, अगर लड़कियां लोग अलग राज्य से फार्म भरेंगी तो 148 सेंटीमीटर हाइट रहेगा तो काम चल जाएगा। देखो हाइट कितना कम मांगा गया है। अब यहाँ पर चेस्ट के बारे में बताया गया है, तो इसमें आ, मतलब नॉर्मल चेस्ट इक्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए लड़कों का, लड़कियों का चेस्ट नहीं मांगा जाता है। उसके बाद से जो लोग S C S T category से आते रहेंगे उन लोगों का मतलब नॉर्मल चेस्ट उन्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है ना।
अब बात कर लेते हैं दौड़ का, तो इसमें जो लड़कों का दौड़ होगा 10 किलोमीटर दौड़ होगा। सबसे पहले तो दौड़ ही कराया जाएगा, फिजिकल कराया जाएगा, हाइट वाइट नाप के। तो लड़कों का दौड़ 10 किलोमीटर कराया जाएगा पहले, ठीक है ना। और 10 किलोमीटर दौड़ने के लिए 60 मिनट का टाइम मिलेगा। और लड़कियों का दौड़ 5 किलोमीटर कराया जाएगा और 5 किलोमीटर दौड़ने के लिए 30 मिनट का टाइम मिलेगा, ठीक है ना। तो ये रहा आपका दौड़ वाला सिस्टम, पूरा का पूरा आप लोग देख लेना। अब बात कर लेते हैं इसमें सैलरी का, तो सैलरी मतलब अच्छा खासा मिलता है। ये जो इक्कीस हज़ार सात सौ मिनिमम है, उनहत्तर हज़ार सौ सौ रुपया मतलब तीस हज़ार के आसपास से ये शुरुआत होता है, ठीक है ना। इसमें बहुत सारी चीज़ों को जोड़ी जाती है। अभी आप लोगों को पता चल गया, मतलब जब दौड़ हो जाएगा, जब मेडिकल हो जाएगा, उसके बाद से आपका पेपर होगा। पेपर कैसे होगा, मतलब पेपर आपका जैसे पेपर वन और पेपर टू के हिसाब से इस तरह से आपका पेपर होगा। पेपर वन में क्षेत्रीय भाषा से सौ प्रश्न पूछे जाएंगे और एक प्रश्न तीन नंबर के रहेंगे, ठीक है ना। ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न रहेंगे, मतलब सौ प्रश्न तीन सौ नंबर के रहेंगे, जिसमें दो घंटे का पेपर में टाइम मिलेगा और निगेटिव मार्किंग एक बट्टे तीन का रहेगा, ठीक है ना। अभी वो भी मैं आप लोगों को नोटिफिकेशन में ले जाकर दिखा दे रहा हूँ। और किस तरह से मतलब दूसरे राज्य वाले फॉर्म भरेंगे, कैसे भरना है, मतलब उन लोगों को भी पूरा बात समझना है। अभी नोटिफिकेशन के माध्यम से उन लोगों को भी मैं सारी चीज़ों को समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। जब पेपर वन हो जाएगा तो फिर पेपर टू होगा, ठीक है ना। पेपर टू में आपका भाग वन हिंदी के पचास क्वेश्चन रहेंगे और भाग टू में जीके के पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे और भाग थ्री में मैथ्स के पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है ना। तो भाग टू वाला जो पेपर होगा ना, इसमें मतलब हिंदी, जीके और मैथ रहेंगे, टोटल सौ प्रश्न रहेंगे और सौ प्रश्न कितने नंबर के, तीन सौ नंबर के, ठीक है ना। एक प्रश्न तीन नंबर के रहेंगे और इसमें भी निगेटिव मार्किंग एक बट्टे तीन का रहेगा। हम लोग इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर आ चुके हैं। जितने लोग इसमें दूसरे राज्य से फॉर्म भरेंगे तो उतने लोगों को एक बात समझने का जरूरत है। झारखंड में जितना भी जिला है, मतलब प्रत्येक जिले का नाम दिया है और प्रत्येक जिले में कितना वैकेंसी निकाला गया है उसके बारे में भी इधर बताया गया है। जैसे जिला रांची यहाँ लिखा गया है, तो रांची जिला के लिए टोटल छिहत्तर वैकेंसी निकाला गया है। मान लो आप दूसरे राज्य से हो और आप झारखंड पुलिस में फॉर्म भरना चाहते हो तो रांची जिला में फॉर्म भर सकते हो, लेकिन आप लोगों को क्या समझना है, ये समझना है कि मतलब जब दूसरे राज्य से आप फॉर्म भरोगे ना तो आप जनरल कैटेगरी में आओगे तो आप लोगों को देखना है कि मतलब किस जिले में जनरल के लिए ज़्यादा वैकेंसी निकाली गई है। जैसे रांची जिला में जनरल के लिए मान लो पुरुष के लिए छः वैकेंसी है और महिला के लिए चौवालीस वैकेंसी है और किस कैटेगरी के लिए कितना वैकेंसी है वो भी इधर बताया गया है। तो इसको आप लोगों को देखकर फॉर्म भरना है, ठीक है ना। अब नीचे यहाँ पर दिया है ऐसे जिला सिम और डेगा दिया है, तो इसमें सिमडेगा में टोटल 103 वैकेंसी है, ठीक है ना। उसके बाद से पुरुष के लिए 25 वैकेंसी है अनारक्षित में और महिला के लिए कितना है, बावन वैकेंसी है। और यहाँ पर कैटेगरी का नाम दिया है, उधर जो कैटेगरी पड़ता है, ठीक है ना। तो इस तरह से आप लोगों को देख लेना है कि कहाँ पर मतलब जनरल वालों का ज़्यादा वैकेंसी है, किस जिले में जनरल वालों का ज़्यादा वैकेंसी है, तो उसी जिले में आप लोगों को फॉर्म अप्लाई करना है, ठीक है ना। अब किसी किसी जिले में तो मतलब जनरल वाले का मतलब पुरुष में एक भी वैकेंसी नहीं है, सिर्फ महिला का है। और किसी किसी में मतलब अच्छा खासा है। देखो जैसे जिला गिरिडीह जो दिया है तो इसमें टोटल चार सौ बावन वैकेंसी है। और देखो जनरल वालों का इसमें कितना है, टोटल एक सौ पचपन वैकेंसी है। और महिला के लिए कितना है, टोटल एक सौ चौसठ वैकेंसी है। तो मतलब इस तरह से आप लोगों को देख लेना है कि किस जिला में जनरल वालों का ज़्यादा वैकेंसी है, तो उस जिला में मतलब आप लोगों को फॉर्म भरना है, ठीक है ना।
अगर आप अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हो तो अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और अबाउट में भी मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, तो वहां से जाकर आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाना। इसका पूरा नोटिफिकेशन मैं अपने टेलीग्राम चैनल में भेज दूंगा। अगर आप झारखंड से नहीं हो, दूसरे राज्य से हो और इसमें फॉर्म भरना चाहते हो तो भाई कैटेगरी वाला मैटर आप लोग को अच्छे से समझ लेना है। मतलब आपके राज्य में आप जिस कैटेगरी में आते हो ना, मान लो आप एस सी कैटेगरी में आते हो या एस टी कैटेगरी में आते हो, तो जब झारखंड पुलिस में फॉर्म भरोगे ना तो आप एस सी कैटेगरी या एस टी कैटेगरी में काउंट नहीं होगे, गिनती नहीं होगे। मतलब आप जनरल कैटेगरी से वहां पर जाओगे और आपको फॉर्म किस जिले में मतलब भरना है, जैसे जिस जिले में मतलब जनरल कैटेगरी वालों का वैकेंसी है, जनरल कैटेगरी वालों का सीट है, ठीक है ना। मैं आप लोगों को पूरा बात समझाने का कोशिश किया हूँ। साथ ही सिंपल 10 पास है और उन लोगों का हाइट कम है और वो लोग दौड़ने में काफी अच्छे खासे हैं, तो उन लोगों के लिए ये भर्ती काफी अच्छी खासी है, क्योंकि वैसे भी मतलब इतना कम हाइट वाला कोई भर्ती जल्दी नहीं निकाली जाती है किसी राज्य में, तो इसलिए कम हाइट वालों के लिए अच्छी खासी वैकेंसी है। और मतलब काफी सारे लोग तो दौड़ में ही छट जाएंगे जो पढ़ने में ज्यादा तेज रहते हैं, और जो लोग दौड़ में फिट भी होंगे तो काफी सारे लोग मेडिकल में भी छट जाएंगे, जो दौड़ मेडिकल फिट होंगे उसके बाद से ना पेपर कराया जाएगा, तो इसलिए कम हाइट वालों के लिए तो काफी अच्छी खासी ये भर्ती लग रही है।